क्या आप MCEA दिली NCR से करना चाहते हो कैसा होगा अगर आपको MCEA के लिए कोई आपको कॉलेज मिले जिसका प्लेस्मेंट बहुत ही अच्छा हो अगर आपके मिल में इसकोशन है तो आज मैं आपको 2024 में MCEA के लिए बेस्ट कॉलेज दिली NCR के बारे में बताने वाली हूँ अगर आप ब्रेजुशन के बाद MCEA दिली NCR से करना चाहते हो तो आज की ये वीडियो आपके काफ यूसफुल होने वाली है अगर आपके मिल में कॉलेज को लेकर कोई बिद्राउच है कोई कंफूशन है तो आप हमसे वाट्साप इंस्ट्राम एंपर कमेंट बॉक्पर क सब्सक्राइब कर सकते हूं तो थांग पाइफ का स्टैब्लिश्मेंट है एए सिटी यूजी सी एयू से अप्रूवड है नाइक ए प्लस प्राविट इनुवरस्टी है ओवरॉल केमपल सिक्स्टी एकर में बना हुआ है जो की सेक्टर बंड़ी फाइव नौयडा में लोक क्लेंट करती है यहां पर हर साल टॉप कंपनी जैसे कि आई बी एम इवाय माइक्रोसॉप्त यामाहा जैसी कंपनी केमपस प्लस्मेंट के लिए विजिट करती है नेक्स्ट आइप स्टैब्लिश्मेंट है यूजी सी अप्रूवड है नाइक ए ग्रेट प्राविट से अफ्लेटिड है ओवरल केमपस एटेकर में बना हुआ है जो की सेक्टर 62 नोयडा में लोकेटिड है यहां के एमसे की फीस अप्रॉक्स वालक सावन परनम की है अगर आपके ग्रेजुएशन में 50 अलब मांक्स है तो आपको यहां पर आड्वीशन इसली मिल सकता है आइम आप के आर मंगलम युनिवर्सिटी को भी एक्स्प्लोंगर सित्ते हो 2013 का स्टैब्लिश्मेंट है यूजी सी अप्रूब्ट है ओवरल केमपस 26 एकड़ में बना हुआ है जो की गुर्गाओं हर्याना में लोकेटिड है यहां के एमसे की फीस अप्रॉक्स वालक 10 थागन प प्लेम करते हैं अगर आप यहां से करते हो तो आपको सिकेतलों टीसी एंस विप्रो जैसे कंपनी में प्लेश्मेंट मिल सकता है तॉप एमसे कॉलेजिस इंदिल्ली एंजियार में आप एनाई हो यानि कि नायरा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी को भी एक्स्प्लों कर सकत यहां के एमसे की फीज अप्रोक्स फोलेटी फोर थाजन परनम की है और आपको इहां पर अपर अपने अपर निशन ग्राजुएशन में 50% इन अपर मार्स की विश्मेंट पर एजली में सकता है अनायू अपना एवर्श प्लेस्मेंट फोर लेक्ट एटी थाज़न परनम क स्टैविश्मेंट है AICTE, MHRD से अप्रूवड है नेक अप्लस ग्रेट प्राइवेट कॉलेज है डॉक्टर एपीज अप्डिगुलाम टेक्निकल उनिवर्सिटी से अप्लेटिड है ओवरॉल केंपस 17 एकल में बना हुआ है नालिग्श पाक 2 ग्रेट अनवाड़ा में लो करते हो तो आपको रिलाइंस, HCL, TCS, Wipro जैसी कंपने में प्लेस्ट मिल सकता है नेक्स्ट अप्ट बैनिश रूवर्सिटी को भी एक्स्प्लोव कर सकते हो चो थालन सिस्टीन कर स्टैविश्मेंट है AICT अप्रूवड है 68 अकर में सो कंप्लेट केंपल्स बना हुआ है ट आपके एक्जाम के स्कोर के बेसिस पर ही मिल सकता है बैनिश अपना आवरिश प्लेस्मेंट 6,500 पर अंका करता है यहां के टॉप रिकृटर की बाहत करें तो आपको अदॉप जयसी कंपनी में प्लेस्ट पर सकता है तो अप एम्सीट अपाट में अप्ट लगोटिया जयस पर लोकेटिड है यहां के एमसे की फीज अप्रॉक्स 92 थाजन परानम की है और आपे हां से एमसे वेब डिजाइनिंग और सिक्यूरिटी, क्लाव कंप्यूटिंग और स्पिछिलाजिशन के साथ भी कर सकते हो और आपको यहां पर जाओं पर च्राइशन और 50% सकता है नेक्स्ट आप जिम्स को भी एक्स्टो गड़ सकते हो 1993 का स्टैबिश्मेंट है एक ग्रेट प्राइविट कॉलिज है आई पी यू यू उनिवर्सिटी से अफ्लेटिट है ओपराल कैंपस 0.6 एकड में बना हुआ है रोवनी सेक्टर 5 नियु दैली में लोकेटिड है यहां की एमसी की फीज अप्रॉक्स वाल एक सच्टी 4,000 परानम्की है यहां पर आपको एमसी में अडमीशन ग्राइशन में 50% अनबर मार्स के बिसिस पर और आई पीव ए एक्साम के स्कूर के बिसिस पर ही मिपनिकता है जिम्स अपने अबरिश प्लेस्मेंट 5,000 परानम क पर क्लेम करते हैं यहां के तॉप एक्स प्रॉक्स की बात तो एडल आमजोन टी चीस यह जैसी कंपनी यहां पर हर साल केंपस प्लेस्मेंट के लिए विजट करती है टॉप एमसी कॉलेजिस इन दिल्ली न्सियार में आप मानव रचना उनिवर्सिटी को एक्स फ्लो कर सकते हूँ तुछान स्वोक्स स्टैब्लिश्मेंट है एएएएटी एएएउ यू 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 जीसी से अप्रॉट है नेक एप्लेस प्लेस प्रेड प्राइवेड उनिव सकता है मानव रचना आप नाइवरेश प्लेस्मेंट फोलेग एटी थावन परनम का क्लेम करती है यहां से अगर आप हैं से करते हो तो आपको एएएएटी नाडा को भी एक्स प्लेस्मेंट कर सकते हो चुथादिन बन का स्टैब्रीश्मेंट है एएएएटी अप्रूब् यहां के मिल सकता है अपना एभरेश प्लेस्मेंट 5.76 लिएट निया परनम का प्लेम प्लेम करते हैं अगर आप यहां से यहां से म्लिदे करते हो तो आपको हैएएएएएएएट्सेल माय्क्रोफ जैसि कंपनी में हेसे मील सकता है आउप आपको मार्ज वीडियोस्ट निल सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी हो यूस्फू लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले